अलो डेडर्स वेलकम टे लेस्वी मैं अधीपन को गई आज हम बात करेंगे ब्रेंग निफ्टी का उपर देखेंगे कहां पर एंटी कर सकते हैं तो पहले आप लाज दे आ आई थिंक इन फ्राइडे आई टोल डेट मैंने बोला था आपको जैसे आपको यहां पर मोविंग आटी करने के लिए आपको बोला था तो आप देख सकते हैं यहां पर हमें एक एंटी पॉइंट का बात हमें मुझे मैंने एक लाइन ड्रो किया था जिसे यहां पर टार्गेट दिया था आपको रैट तो इसको थोड़ा चोटा करके देखेंगे तो आपको देख सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं यह मैंने क्यों यह लाइन ड्रो किया था आप देख सकते हैं यहां पर मैंने जो हायर पॉइंट था हायर पॉइंट को कनेक्ट करके एक लाइन ड्रो किया था यह डायगोनल लाइन रैट तो डायगोनल लाइन में आप देख सकते हैं तो मैंन market नीच्चे आना शुरू कर दिया, तो हमें कहां पर आभी anti point कहां मिल शक्ता है, इसको देखेंगे तो हम देख सकता है, यहां पर अगर थोड़ा में इसको बड़ा कर लेता हूँ, तो आप देख सकते हैं, यहां पर जो moving average crossover हुआ, यहां पर जो moving average crossover हुआ, तो यहां हमें एक anti point मिला था इसका नीच्चे में, तो यह थोड़ा पर नीच्चे गिया और आज देख सकता है, market थोड़ा नीच्चे आ रहा है, gap down open हुआ है, तो अगर यह market अपने anti किया, तो आपका target कहां कहां तो आप target ले सकता है, तो इसलिए आप देख सकता है, यह 26,500 का आसपास एक target हमें मिला हुआ है, यहां पर देख सकता है, 26,500, तो मुझे लगता है, यह market ब्रेक आउट हुआ और इसको थोड़ा बहुँ retracement करके यह थोड़ा निच्छे अनेगा sunset है, जिसे 26,500, तो अगर आप यह market अगर यह निच्छे नहीं आया, यहां पर यह तक नहीं आया, एरांड 26,500, तो मुझे लगता है, यह market फिर से market उपर जा सकता है, तो आपको anti कहां करना है, तो आप देख सकता है, यह blue line moving average, or blue line 20 moving average, or red line 5 moving average, इन दोनो का जब crossover होगा तो इहां पर हमे anti कर सकता है, और next target हमे 27,500 का असपास ले सकता है, so I hope you enjoy this video, if you like this video, please like and subscribe, thanks for watching.